नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Uniq creator में। दोस्तों, लास्ट की कुछ वीडियोस में हमने MCB के बारे में बात की थी, जिसमें हमने देखा था कि MCB क्या होता है, एक MCB की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी थी, MCB के अंदर जो मेन कंपोनेंट्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, और फिर फाइनली हमने देखा था कि MCB आखिर काम कैसे करता है। उसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए हमने अपनी एक वीडियो में देखा था कि Types Of MCB क्या-क्या होते हैं, जिसमें हमने देखा था कि MCB on the basis of pole और on the basis of energy class, इन दो तरह से डिवाइड होते हैं, जिसमें हमने ऑन द बेसिस ऑफ जो पोल हैं वो हमने कवर किए थे। देखा था कि S P, D P, T P ये सभी MCB जो हैं ये क्या होते हैं और कहाँ पे इनका यूज़ होता है। तो उसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए आज हम देखेंगे कि on the basis of energy class यानी कि टाइप ए, बी, सी ये जो सभी MCB हैं ये कहाँ पे यूज़ होते हैं, क्या इनका मतलब होता है और किस सिचुएशन में इन्हें यूज़ किया जाता है। सो चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम को ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि on the basis of energy class जो है वो MCB क्या होते हैं, कौन-कौन से MCB होते हैं और कहाँ पे उनका यूज़ होता है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो टाइप ए हमारे MCB होते हैं। टाइप ए MCB जो है उसकी इमेज अनफॉर्चुनेटली अवेलेबल नहीं है, तो अगर मुझे कहीं से उसकी इमेज मिलती है तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से उस इमेज को देख लीजिएगा। फिर हम बात करेंगे कि type b MCB हमारा होता है और ये जो MCB है इनकी जो क्लास है वो इसके ऊपर मेंशन रहती है, जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे हैं। यहाँ से पता लगता है कि MCB जो है वो हमारा कौन सी क्लास का है। अब इसका क्या यूज़ केस है ये हम आगे वाली स्लाइड में बात करेंगे। फिर हमारा होता है type c mcb, जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे हैं। फिर हमारा टाइप डी MCB होता है, फिर होता है टाइप के MCB और फिर हमारा आता है टाइप जेड MCB। तो इस तरह से जो है वो हमारे एनर्जी क्लास के बेसिस पे MCB डिवाइड रहते हैं। टोटल जो सिक्स टाइप हैं इनका अलग-अलग जगह पे यूज़ केस होता है, वन बाय वन, जिसे हम अभी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें मोस्ट कॉमनली जो यूज़ होते हैं हमारे MCB वो होते हैं टाइप ए, टाइप बी और type c MCB। अब जो हमारा टाइप ए MCB होता है दोस्तों वो हाईली सेंसिटिव डिवाइसेस में यूज़ होता है, यानी कि जहाँ पे जो हाईली सेंसिटिव डिवाइसेस होती है, जहाँ पे हमें ट्रिपिंग जो है वो इंस्टेंट चाहिए होती है, वहाँ पे हम टाइप ए MCB को यूज़ करते हैं। और इनका जो ट्रिपिंग टाइम होता है, जो ट्रिपिंग करंट होता है वो दो से तीन गुना होता है, यानी कि अगर आपका छः एम्पेयर का MCB है तो उससे दो या तीन गुना अगर करंट आपका जाएगा MCB में तो वो उस टाइम पे ट्रिप हो जाएगा। तो वहाँ पे जो है हाईली सेंसिटिव डिवाइसेस पे हमें ए टाइप के MCB की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ पे उनका यूज़ किया जाता है। अब बात करेंगे टाइप बी अगर MCB की, तो टाइप b MCB हमारे ऐसे MCB होते हैं जिनका जो ट्रिपिंग करंट है जो है वो तीन से पाँच गुना होता है, यानी कि जब भी आपके MCB में तीन से पाँच गुना का करंट पास ऑन होगा तो उस टाइम पे वो MCB आपका ट्रिप करेगा। और जो इसका ऑपरेटिंग टाइम रहता है वो 0.04 सेकंड से 13 सेकंड के बीच में रहता है, यानी कि इस इंटरवल के बीच में जो है, इस टाइम इंटरवल के बीच में आपका MCB ट्रिप हो जाएगा। और इनका यूज़ जो है वो मोस्टली डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है, यानी कि घरों में जो है इसका यूज़ केस होता है, घरों में से यूज़ किया जाता है। जो हमारे type c mcb होते हैं, type c mcb उनकी जो करंट वैल्यू है, जो ऑपरेशन की जो करंट वैल्यू है वो पाँच से दस गुना होती है। यानी कि अगर आपका एक MCB छः एम्पियर का है तो सिक्स इंटू फाइव और सिक्स इंटू टेन, यानी कि पाँच से दस गुना के बीच में जब आपका करंट उसमें से फ्लो करेगा तो उस टाइप पे आपका type c mcb जो है वो ट्रिप करेगा। जो इनका ऑपरेटिंग का जो टाइम रहता है या जो ट्रिपिंग टाइम रहता है वो 0.04 से 5 सेकंड के बीच में रहता है। और ये जो MCB हैं आपके, ये वहाँ पे यूज़ किए जाते हैं जहाँ पे आपका इंडक्टिव लोड होता है, जैसे कि मोटर है, आपकी फ़ैन है, ट्रांसफार्मर है, जहाँ पे जो आपके सडन करंट के सर्ज के चांसेस आपके होते हैं वहाँ पे इस टाइप के MCB का यूज़ किया जाता है। अब बात करते हैं अदर MCB, यानी कि जो आपके टाइप d type के और टाइप जेड MCB हैं, ये बेसिकली बहुत कम यूज़ होते हैं, बट जहाँ पे ये यूज़ होते हैं इनका भी अपना एक पर्पज़ है यूज़ होने का। तो टाइप डी जो आपका MCB होता है वो जो उसकी करंट की ट्रिपिंग की जो वैल्यू होती है वो टेन से ट्वेंटी टाइम्स होती है। यानी कि मान लीजिए अगर आपका जो MCB है वो अगर टेन एम्पियर का MCB है तो ten into ten and ten into twenty, यानी कि सौ से दो सौ एम्पियर के बीच में जब करंट जाएगा तो उस टाइम पे वो ट्रिप कर देगा। ठीक है जी। और जो उसका ऑपरेटिंग टाइम होता है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर से तीन सेकंड के बीच में होता है। इस टाइप के MCB को हम वहाँ पे यूज़ करते हैं जहाँ पे आपका वेरी हाई इंडक्टिव लोड होता है, जैसे इंडक्शन मोटर हो गई आपकी, जो हाईली इंडक्टिव इन नेचर जो आपके सर्किट्स होते हैं, हाईली इंडक्टिव इन नेचर जो आपके अप्लायंसेज होते हैं, वहाँ पे इस टाइप के MCB का हम यूज़ करते हैं। अब बात करते हैं टाइप के MCB की। तो जो आपका टाइप के MCB होता है उसका जो ट्रिपिंग जो करंट होता है वो तब होता है जब एट टू ट्वेल्व टाइम जो आपका करंट है वो उसके रेटिंग करंट से आठ से बारह गुना जब करंट उसमें से फ्लो होता है तब वो आपका टाइप के MCB का जो MCB है वो ट्रिप करता है। और जो इसका ऑपरेटिंग टाइम होता है वो ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड से भी कम का होता है। अब लास्ट में आपके जो आते हैं वो टाइप जेड MCB होता है। टाइप जेड MCB आपका होता है जिसमें जो करंट की वैल्यू है वो दो से तीन गुना जब फ्लो होने लग जाए तो उस टाइम पे वो MCB आपका ट्रिप कर जाना चाहिए। ऐसी जगह पे आपका जो टाइप जेड का MCB यूज़ होता है और इसका ऑपरेटिंग टाइम जो है वो ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड से भी कम होता है। मतलब देखिए कि एक सेकंड का पता नहीं लगता है, तो ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड कितना टाइम होगा उसके जो MCB को ट्रिप करने के लिए। तो इस टाइप के MCB हमारे जो है वो सेमीकंडक्टर जो डिवाइसेस हैं वहाँ पे इसका यूज़ होता है। जो भी आपकी ऐसी डिवाइसेस हैं जहाँ पे आपका सेमीकंडक्टर यूज़ हो रहा है वहाँ पे जो है वो उनका यूज़ किया जाता है। जैसे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं वहाँ पे इस टाइप के MCB का यूज़ होता है ताकि जो आपकी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है वो एकदम से जब कभी सर्ज करंट आए तो वो ख़राब ना हो, उससे बचाने के लिए इस टाइप के MCB का हम यूज़ करते हैं। तो दोस्तों समरी अगर आज की वीडियो की हम बात करें तो आज की वीडियो में हमने देखा है type A, type B, C, D और जेड, ये MCB हमारे क्या होते हैं। तो एक समरी के बेस में अगर हम बात करें तो टाइप ए MCB हमारे वो होते हैं जिनमें जब करंट हमारा दो से तीन गुना लोड करंट के इक्वल फ्लो करता है और उसका जो ऑपरेटिंग टाइम है वो पॉइंट फोर सेकेंड से भी कम होता है, तो उस टाइप के MCB को हम टाइप ए MCB बोलते हैं।
जो हमारा type b MCB होता है उसमें हमारा जो करंट है वो तीन से पाँच गुना रहता है और उसका जो ऑपरेटिंग टाइम है वो 0.04 से 13 सेकंड के बीच में होता है। जो टाइप सी हमारे MCB हैं उनका जो करंट है, जो ट्रिपिंग करंट है, फुल लोड करंट से पाँच से दस गुना का रहता है और उनका ऑपरेटिंग टाइम 0.04 से पाँच सेकंड के बीच का होता है। टाइप डी जो हमारे MCB होते हैं उनका जो ट्रिपिंग करंट है वो फुल लोड करंट के मुकाबले में 10 से 20 गुना का करंट होता है और 0.04 से 3 सेकंड के बीच में वो ट्रिप कर जाते हैं। जो हमारे टाइप के MCB होते हैं उनका जो ऑपरेटिंग करंट है वो फुल लोड करंट के मुकाबले में 8 से 12 गुना होता है। जो उनका ऑपरेटिंग टाइम है या जो उनका ट्रिपिंग टाइम है वो 0.1 सेकंड से भी कम का होता है, यानी कि 0.1 सेकंड होने से पहले ही वो ट्रिप कर जाते हैं। लास्ट में जो आपके टाइप जेड MCB होता है उनका जो ऑपरेटिंग करंट है वो फुल लोड करंट के मुकाबले में दो से तीन गुना होता है, यानी कि फुल लोड करंट के मुकाबले में दो से तीन गुना अगर उनका करंट फ्लो करेगा तो वो ट्रिप कर जाएंगे और जो ट्रिप करने का उनका टाइम होता है वो भी 0.1 सेकंड से कम का होता है, जिसका मतलब है कि 0.1 सेकंड से भी पहले जब दो से तीन गुना का करंट फ्लो होगा तो वो ट्रिप कर जाएगा। सो, ये थी दोस्तों आज की वीडियो में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसी नॉलेज की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.